बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो बड़ी इंफॉर्मेटिव है जी, आपके लिए आपकी सिस्टर लेके आई है अच्छी अच्छी टिप्स जो कि जुराबों पे है। हाँ जी बिल्कुल, सर्दियाँ आ गई हैं तो सभी जुराबें तो पहनते हैं, लेकिन ये जुराबें हम पहनेंगे नहीं, बल्कि इसके साथ अच्छी अच्छी टिप्स आपके लिए रेडी करूँगी। और ये वो जुराबें हैं जो किसी ना किसी वजह से ख़राब हो जाती हैं और हम इनको फेंक देते हैं। किसी की एक जुराब मिल नहीं रही होती हमें और किसी की इलास्टिक ख़राब हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस जुराब की इलास्टिक ख़राब हो गई है और ये दूसरी जुराब का यहाँ पे देखिए सुराख बन गया है और इस तरह से इसका कलर भी उड़ गया है, मतलब मुकम्मल तौर पे ये जुराब डैमेज हो गई है। ठीक है, मतलब इस तरह की जुराबें जो है ना हमारे घर बहुत पड़ी होती हैं और हम इनको कूड़ादान में फेंक देते हैं। लेकिन आज हम ऐसा नहीं करेंगे, आज हम इनके साथ बड़ी अच्छी अच्छी टिप्स रेडी करेंगे। तो टिप नंबर वन है जी, तो कांच की चूड़ियाँ हम बाज़ार से बड़े शौकिया तौर पे लेके आते हैं, लेकिन कई दफ़ा ये हमारे साइज़ में छोटी आ जाती हैं। तो इसके लिए या तो हम तेल लगा के या साबुन के साथ हम इसको पहन तो लेते हैं, लेकिन उतारने में मसला हो जाता है। तो जब उतारने की बारी आती है तो हमारा दिल नहीं करता फिर से तेल लगाने को, तो हम क्या करेंगे, एक सॉक्स लेंगे और इस तरह से हम जुराब को अपने हाथ पे इस तरह से चढ़ा जुराब को अच्छे से अपने हाथ पे आपने चढ़ा लेना है, ठीक है।
तो जुराब
और चूड़ियाँ जो हैं वो जुराब के ऊपर आ जाएंगी इस तरह से, ठीक हो गया। अब आपने जुराब को बड़े ही आराम से जो है ना कह लेंगे, बड़े ही आराम से ही उतरती है, कोई इसमें मसला नहीं होता और कोई तकलीफ़ नहीं होती। ये चूड़ियाँ आपको टाइट भी होंगी। ये देखिए जी, आराम से आपने उतार लेनी है, आपकी चूड़ियाँ बड़ी इजीली आपके हाथ से उतर जाएंगी। तो बड़ा ज़बरदस्त ये एक हैक है, तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। तो जी टिप नंबर टू हर किचन में यूज़ होने वाली टिप है। तो यहाँ पे ये ग्लास और कप आपस में टकरा के टूट ना जाएं, इसके लिए मैं जुराब ले रही हूँ और उसके अंदर हम कप को डाल देंगे, ठीक हो गया। तो इस जुराब में हम कप को अच्छे से फिक्स करेंगे और इस तरह से ऊपर से हम कवर कर देंगे। तो ग्लास को भी हम सेम इसी तरह से करेंगे, ठीक हो गया जी। अब हम यहाँ पे एक डिब्बा लेंगे, आप कोई भी डिब्बा ले सकते हो, जैसे कि जिसमें शीशे के गिलास आते हैं या कप आते हैं, वो डिब्बा ले लीजिए। तो ये बड़ी यूज़फुल टिप है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कई दफ़ा हमने कप और ग्लास कहीं लेके जाने होते हैं या कहीं रखने होते हैं सेव करके, तो आपस में टकराने से ये टूट जाते हैं। तो इस तरह से ये टिप आप यूज़ करके इनको बड़े अच्छे से सेव कर सकते हैं। तो चलते हैं जी टिप नंबर थ्री की तरफ। और ये मसला तो हर घर का मसला है, क्योंकि हमने कपड़े प्रेस तो कर लिए, लेकिन अब हम इस्त्री की तार को कैसे रखेंगे ये सेट रहे। तो इसके लिए हमने क्या करना है, हमने ले लेनी है जी एक जुराब और हम इसको ऊपर से कट कर देंगे, ठीक है जी। हमने इतना सा पीस लेना है और ऊपर वाला इलास्टिक वाला लेना है, और इलास्टिक हमारी जो है वो सही होनी चाहिए, मतलब उक्का ही ख़राब नहीं होनी चाहिए, ठीक हो गया। <laughs> अच्छा जी, यहाँ पे हमने पीस ले लिया और यहाँ पे ऊपर मैं बटन को सुई धागे से पक्का कर लूँगी। ठीक हो गया जी। आपने बटन जो है ना वो बड़ा वाला लेना है, यानी कि उसका साइज़ बड़ा होना चाहिए। अच्छा, ये जो टिप है ना ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैंने खुद ट्राई की है और मुझे बहुत अच्छी लगी है टिप। ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे आपने तार को अच्छे से जो है ना पहले फ़ोल्ड कर लेना है अच्छे से, उसके बाद इस तरह से आप जुराब को बटन के ऊपर चढ़ा दें। ठीक हो गया। ये देखिए जी क्या कमाल लग रही है, बहुत अच्छी टिप है। और इस तरह से हमारी जो तार है वो बिल्कुल सेट रहेगी जब तक कि हमने अगली दफ़ा कपड़े प्रेस नहीं करने। ठीक हो गया। तो इस तरह से आप पर्दों पे भी ये इस्तेमाल कर सकते हो। ये देखिए जी मैंने पर्दे पे भी लगाया है तो बहुत अच्छा लग रहा है और इस तरह से जो है ना हमारे पर्दे भी कवर हो जाएंगे। ठीक हो गया। तो ये टिप तो बड़ी ज़बरदस्त है, है ना, मज़े की, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलो चलते हैं टिप नंबर फोर की तरफ। तो क्या मैं ऐसा करूँ कि मेरी ये सारी चीज़ें अच्छे से सेट हो जाएँ। बार बार मैं इनको सेट तो करती हूँ लेकिन ये फिर से ख़राब हो जाती हैं। यकीनन आपके साथ भी ये मसला चल रहा है और माशाल्लाह जिनके घर में बच्चे हैं उनके घर में तो ये सारी चीज़ें कोई इधर पड़ी है और कोई उधर पड़ी है। तो है ना मेरे माइंड में बड़ा ज़बरदस्त आइडिया आपके लिए और मेरे लिए। तो चलिए जी यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कंटेनर, आप कोई भी ले लीजिए, आप स्टील का ले लीजिए, मैंने तो शीशे का लिया है, आप कोई भी डिब्बा सा ले लीजिए। ठीक हो गया। उसके अंदर जो है ना हमने क्या करना है, इस तरह से एक जुराब लेनी है और जुराब के अंदर इसको अच्छे से सेट कर लेना है इस कंटेनर को। ठीक है, मतलब अच्छे से जुराब को घुसा घुसा के इसको सेट कर लेना है, मतलब इसमें कोई हमने एफर्ट नहीं करनी, ग्लू नहीं लगाना, कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है। इजीली आपने एक सॉक्स लेनी है, ठीक है, और अच्छे से इसको सेट कर लेना है। अब अपनी चीज़ें लीजिए और इसके अंदर इस तरह से रख लीजिए। यकीन करें आपको इतना अच्छा लगेगा ना, आपकी चीज़ें सेट हो गई है ना, मज़े का आइडिया। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो टिप नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है जी फ़र्श धोने वाला झाड़ू, और ये तो हर घर में होता है। ठीक हो गया। इसको हमने डस्टर में कैसे चेंज करना है, इसके ऊपर हम चढ़ा लेंगे एक जुराब और जुराब को अच्छे से हम चढ़ा लेंगे। ठीक हो गया। तो इस तरह से जो हमारी दीवारें होती हैं और दीवारों के ऊपर इस तरह से जो पाइप वगैरह होती हैं, मतलब इनके ऊपर डस्ट वगैरह जो है ना बहुत चढ़ जाती है और हम डेली इसको इस तरह से साफ़ भी नहीं कर पाते और हमारा हाथ भी नहीं पहुंच पाता। तो इस तरह से आप इजीली जो है ना इसको साफ़ कर सकते हो। ये देखिए मैं आपको भी साफ़ करके दिखाती हूँ कितनी डस्ट इससे उतरेगी। ये देखिए व्यूअर्स, तो इस तरह से जो है ना आप अपनी चीज़ों को साफ़ सुथरा रख सकते हो एक झाड़ू को डस्टर में चेंज करके। ठीक हो गया जी। तो टिप नंबर जो सिक्स है वो हमारी बेसन पे है, मतलब बेसन की सफाई है। और ये देख सकते हैं आप बेसन जो है ना आप पहले देख लीजिए इस तरह से इसके ऊपर ये देखिए जी मैल वगैरह लगी हुई है और काफ़ी निशान पड़े हुए हैं। तो, तो उसके लिए हम एक चीज़ का यूज़ करेंगे और हमारा बेसन चमकदार लश्केदार हो जाएगा। <laughs> और वो है जी हार्पिक। जी बिल्कुल, हम सिर्फ हार्पिक यूज़ करेंगे, हम कोई और केमिकल वाली चीज़ यूज़ नहीं करेंगे अपने बेसन को चमकाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने हार्पिक लगा लिया है अपने बेसन को अच्छे से हमने लगा के, तो इसको पाँच मिनट के लिए मैंने रख दिया था। इसके बाद आप अपने हाथों पे शॉपर चढ़ा लीजिए और नहीं तो आपके पास ग्लव्स हैं तो वो पहन लीजिए, क्योंकि ये हार्पिक हमारे हाथों को एलर्जी कर सकता है, कोई मसला कर सकता है। तो इसलिए जो है ना आपने शॉपर चढ़ा चढ़ा लेना है एहतियातन और उसके ऊपर आपने चढ़ा लेनी है जी जराब। तो जराब चढ़ाने के बाद आपने अच्छे से सफाई करनी है अपने बेसन की, जगह जगह कोने कोने से सफाई करनी है, यानी कि उस जगह पे भी आपका हाथ चला जाएगा जहाँ पे ब्रश वगैरह नहीं जाता। ठीक हो गया। तो ये देखिए जनाब, सफाई करने के बाद मैंने भी पानी से वॉश नहीं किया और इतना चमकदार बेसन <laughs> इतना लश्केदार जो है ना बेसन आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है जी, लश्के मशके मार है। तो यकीनन आपको ये टिप बहुत अच्छी लगी होगी और ये सारी टिप्स घर में यूज़ होने वाली टिप्स हैं। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन टिप्स को और मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टिप्स कैसी लगी हैं। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और अगर आप इस तरह की और अच्छी अच्छी टिप्स देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि आपके लिए मैं और अच्छी सी वीडियोस लेके आऊँ। तो अपनी प्यारी सिस्टर Amna को दीजिए इजाज़त और ढेर सारा अपना प्यार दिखाइए मेरी इस वीडियो पे और प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा जो कि मुझे हौसला अफजाई देगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।